कैंडिडेट जिन्होंने B.Sc किया है, जिन्होंने Diploma किया है और जिन्होंने ITI किया है। सो ITI में टोटल 18 डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम की वैकेंसी रिलीज की गई है। Turner, electrician, mechanic, photographer, computer operator, इसी तरह जो है Carpenter, इसी तरह टोटल सत्रह डिफरेंट डिफरेंट सत्रह अठारह डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम में ITI के लिए वैकेंसी निकला है। दूसरा जो B.Sc होल्डर हैं, जिन्होंने Zoology से किया है, एग्रीकल्चर से किया है, Botany से किया है, इलेक्ट्रिकल से, मैकेनिकल से, सिविल से, ऑटोमोबाइल से, राइट, तो डिफरेंट फिजिक्स से, मैथमेटिक्स से, इसी तरह जो जिन्होंने B.Sc या Diploma किया है उनके लिए 24 स्ट्रीम में वैकेंसी निकला है। सो ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने B.Sc, Diploma या ITI किया है उनको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इसमें 24 एंड 17 डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम की वैकेंसी है, तो आप डेफिनेटली इसमें आप एलिजिबल होंगे। फ्रेशर्स के लिए है, कोई भी एक्सपीरियंस इसमें नहीं मांगा है। So friends, welcome back to EeducationPortal. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं इसमें नंबर ऑफ वैकेंसीज किस स्ट्रीम के लिए कितनी है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस होगा, क्या एग्जामिनेशन सेंटर होगा, क्या एप्लीकेशन फ़ी होगा, क्या राइट ईच एंड एवरीथिंग हम इसमें कवर करेंगे, वो भी quickly, it's not take more time. So discuss करने से पहले मैं आपको एक गुड uh, न्यूज़ बताने जा रहा हूँ। वो ये है, जैसे कि किसी भी एग्जाम में uh, हम लाइक एग्जामिनेशन पैटर्न जो होता है उसमें एक करंट अफेयर्स का सेक्शन होता है, उसके लिए मैंने क्लास स्टार्ट किया है। और ये करंट अफेयर्स ऐसा है कि कोई भी एग्जाम में जो करंट अफेयर्स पूछा जाता है उस सभी को मद्देनजर रखते हुए मैंने ये करंट अफेयर्स को डिजाइन किया है। तो प्लीज़ आप सभी लोग nine o'clock in the evening, नौ बजे रात में आप ज्वाइन कीजिए लाइव सेशन, और आप देखिए कि आपके लिए कितना ये फ़ायदेमंद है, राइट। आपको कहीं और पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी करंट अफेयर्स के लिए, राइट फ्रेंड्स। सो ज्वाइन कीजिएगा nine o'clock in the evening. So discuss करते हैं इस नोटिफिकेशन को क्विकली फ्रेंड्स। सो यहाँ पे देखिए, ये जो है DRDO के द्वारा रिलीज किया गया है वैकेंसी, जिसमें कि दो प्रोफाइल रखा गया है। फर्स्ट मैन सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट जो B.Sc होल्डर और Diploma होल्डर के लिए एंड बीटेक होल्डर के लिए होगा, एंड दूसरा है Technician A ग्रेड जो कि ITI होल्डर के लिए होगा। सो, यहाँ पे टाइमलाइन की बात करें तो थर्ड सितंबर से लेके तेईस सितंबर तक जो है, थर्ड सितंबर से लेके तेईस सितंबर तक आप फॉर्म फिल कर पाएंगे। अभी विंडो ओपन नहीं हुआ है, तीन सितंबर को विंडो ओपन होगा एंड तेईस सितंबर तक आप फॉर्म फिल कर पाएंगे। एग्जामिनेशन मोस्ट प्रोबेबली नवंबर तक आपका सीबीटी फर्स्ट हो जाएगा, राइट। सो अभी इसमें देख लीजिए, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अपना प्रिपरेशन तेज कर दीजिए फ्रेंड्स। सो यहाँ पे हम देखेंगे number of vacancies and then फिर examination pattern and all these thing. Salary structure की बात करें, जहाँ पे Senior Technician की बात है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक है। एंड फ्रेंड्स ITI होल्डर वाले प्लीज़ वेट करें दो मिनट में पहले Senior Technician असिस्टेंट के बारे में बता देता हूँ, देन फिर ITI होल्डर के लिए डिस्कस करूँगा। सो 35,400 में आपको अदर अलाउंसेस भी मिलेगा इसके अलावा, जिसमें पीएफ होगा, ग्रेचुटी होगा, एचआरए होगा, बोनस होगा, TA D and lots of other thing. तो स्टार्टिंग सैलरी आपकी 50 के आसपास मिलेगी, ये बेसिक सैलरी है, राइट। इस पे आपको अदर अलाउंसेस भी मिलेंगे। एज की बात करें तो 18 से 26 रखा गया है, जिसमें कि एस सी एस टी को 5 ईयर, ओबीसी को 3 ईयर, ये age relaxation as per the central government आपको मिलने वाला है। अब बात करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी की। एग्रीकल्चर B.Sc डिग्री अगर आपने एग्रीकल्चर से किया है देन फिर यहाँ पे टोटल 10 वैकेंसी है। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से किया है Diploma मैकेनिकल या ऑटोमोबाइल से तो 15 वैकेंसी है। Botany के लिए 3 वैकेंसी है, B.Sc इन Botany रखा है। केमिकल इंजीनियरिंग से 35 वैकेंसी है, Diploma इन केमिकल इंजीनियरिंग मांगा है। केमिस्ट्री से B.Sc डिग्री इन केमिस्ट्री या केमिकल साइंस से अगर आपने किया है तो अंठावन वैकेंसी है आपके लिए, फ्रेशर कैंडिडेट है सभी के लिए, राइट। सिविल इंजीनियरिंग में टोटल 25 वैकेंसी है, Diploma इन सिविल इंजीनियरिंग मांगा है। कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर साइंस में B.Sc degree in computer science और अलाइड सब्जेक्ट है ना, जो कंप्यूटर साइंस के इक्विवेलेंट हो, राइट, तो वो अप्लाई कर पाएंगे। एक सौ सड़सठ वैकेंसी है। इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग 17 वैकेंसी है एंड Diploma मांगा है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग Diploma मांगा है, 68 वैकेंसी है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन 31 वैकेंसी है, Diploma इसमें भी मांगा है। इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेली कम्युनिकेशन में 192 वैकेंसी है। इंस्ट्रूमेंटेशन में जो है तो B.Sc इंस्ट्रूमेंटेशन से मांगा है या Diploma इन इंस्ट्रूमेंटेशन, तो इसमें 17 वैकेंसी है। लाइब्रेरी साइंस में 23 वैकेंसी है। Okay, so degree in library science, degree in library, degree अगर आप किसी भी सब्जेक्ट से किए हो, साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए और 1 ईयर का लाइब्रेरी साइंस में Diploma चाहिए। 23 वैकेंसी है। मैथमेटिक्स 13 वैकेंसी है एंड मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए 294 वैकेंसी है। मेटलर्जिकल के लिए 21 वैकेंसी है एंड इसमें भी Diploma मांगा है। मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी, इसमें B.Sc अगर आपने एमएलटी से किया है, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी से किया है, या फिर आपने प्लस टू के बाद 2 ईयर का Diploma एमएलटी किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। And state government with 1 year relevant experience इसमें मांगा है, तो 16 वैकेंसी है इसमें। सो, photography में जो है B.Sc degree in photography from recognise university, right, इसमें जो है 8 वैकेंसी है। अब बैचलर डिग्री इसमें अप्लाई नहीं करेगा, ये like bachelor in art fine वाले इसमें एलिजिबल नहीं होंगे। फिजिक्स में B.Sc degree in physics from recognise university, 32 vacancy है इसमें। और प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में B.Sc अगर आपने प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी से किया है तो 5 वैकेंसी है।
साइकोलॉजी के लिए ग्यारह वैकेंसी है, B S C in psychology मांगा है। Textile B S C in degree, B S C degree in textile, textile chemistry from recognise universities five vacancy है। Zoology के लिए नाइन वैकेंसी है, Zoology में B S C चाहिए, राइट। सो टोटल 1075 वैकेंसी है। ओके, सो अब हम बात करेंगे ITI होल्डर के लिए, जो कि Technician A उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ Salary स्ट्रक्चर है, ये बेसिक है, plus other allowances, P F, gratuity, H R A, T A, T A, ये ऑल these thing मिलने वाले हैं। तो स्टार्टिंग Salary जो है आपका थर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास होगा, राइट। सो अट्ठारह से जो है अट्ठाईस एज रखा गया है और age relaxation as per the government S C S T O B C को मिलने वाला है। ऑटोमोबाइल के लिए टोटल चौंतीस वैकेंसी है, अगर आपने ITI से ITI इन ऑटोमोबाइल किया है तो। एंड दूसरा जो है बुक बाइंडर, इसमें बीस वैकेंसी है। अगर आपने ITI टेंथ के बाद अगर आपने ITI बुक बाइंडर से किया है या फिर offset mechanic operator cum book binder trade से किया है तो बीस वैकेंसी आपके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। Carpenter के लिए जो है टोटल बारह वैकेंसी है, ITI carpenter CNC operator, इसमें जो है ITI सीएनसी ऑपरेटर से नाइन वैकेंसी है। COP computer operator, okay so computer operator programming assistant, इसमें वन थर्टी नाइन वैकेंसी है, अच्छी खासी वैकेंसी है। और उसके बाद ड्राफ्टमैन मैकेनिकल थर्टी फाइव वैकेंसी है। डीटीपी ऑपरेटर, इसमें जो है आपका डेस्कटॉप पब्लिशिंग ऑपरेटर आठ वैकेंसी है। Electrician के लिए वन जीरो सिक्स वैकेंसी है। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए वन थर्टीन वैकेंसी है। फिटर के लिए हंड्रेड एंड ट्वेंटी सेवन वैकेंसी है। ग्राइंडर के लिए सेवन वैकेंसी है। मैकेनिस्ट के लिए जो, जो टोटल वैकेंसी है वो आप देखेंगे एट्टी नाइन वैकेंसी है। एंड डीजल मैकेनिक में जो है टोटल चार वैकेंसी है। मिल रिस्ट मैकेनिक इसमें जो है आठ वैकेंसी है। मोटर मैकेनिक में तेरह वैकेंसी है। एंड प्रिंटर में थ्री वैकेंसी है। photography में ग्यारह वैकेंसी है। R A C refrigeration air conditioning आठ वैकेंसी है। उसके अलावा यहाँ पे सीट मेटल वर्कर में चौदह, टर्नर में फोर्टी फाइव, वेल्डर में फिफ्टी, टोटल eight hundred twenty six vacancy है। फ्रेंड्स, अब हम इसमें डिस्कस करेंगे Exam pattern, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, examination pattern and application fee. So application fee जो है हंड्रेड रुपीज़ है, ज़्यादा एप्लीकेशन फ़ी नहीं है इसमें। और इसमें जो एस सी एस टी और वीमेन कैंडिडेट हैं उनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। सो यहाँ पे देख सकते हैं हंड्रेड रुपीज़, राइट। एंड जो कैंडिडेट यहाँ पे all women and S C S T P W D ex serviceman के लिए एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। अब Exam pattern देखते हैं। यहाँ पे उसके पहले आ रहा है थर्टी नाइन प्लेसेस में ये एग्जाम होने वाला है throughout the India. Selection process की बात करें तो यहाँ पे हाँ, दो स्टेज का पेपर होने वाला है। तो पहला जो है यहाँ पे स्ट्रक्चर दिया गया है जो Senior Technician के लिए, जिसमें कि हंड्रेड एंड ट्वेंटी नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे सीबीटी स्क्रीनिंग में, जिसमें कि aptitude, reasoning, general intelligence, general awareness, English language, जनरल साइंस, ये 120 नंबर का क्वेश्चन रहेगा, 120 नंबर के नंबर रहेंगे और 90 मिनट में आपको ये सॉल्व करना पड़ेगा। इसमें जो जनरल अवेयरनेस है ये आप लाइक मेरा क्लास अटेंड कर सकते हो, राइट। यहाँ पे देखिए दूसरा है आपका टेक्निकल, जैसे आपने Zoology से किया है, Botany से किया है, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, photography, तो उन सबसे ये हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएगा नाइन्टी मिनट का। तो इन दोनों के बेस पे आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। थर्ड जो second thing is the ITI holder. ITI holder में 40 क्वेश्चन जो है रहेगा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से, आ, उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग से एंड जनरल अवेयरनेस से एंड इंग्लिश लैंग्वेज से 40 क्वेश्चन रहेगा। एंड जो है आपका आ, दूसरा ट्रेड टेस्ट होगा। ट्रेड मतलब अगर आपने Carpenter से किया तो 80 क्वेश्चन Carpenter से रहेगा, Electrician से 80 क्वेश्चन रहेगा। तो इसी तरह जिस स्ट्रीम से आप हैं उस स्ट्रीम से 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो 120 क्वेश्चन रहेगा, 90 मिनट में आपको ये सॉल्व करना पड़ेगा। दूसरा जो है ट्रेड टेस्ट होगा, प्रैक्टिकल कराया जाएगा, दो घंटे का रहेगा। तो इस दोनों के बेस पे आपका मेरिट लिस्ट तैयार हुआ, राइट। सो ये ओवरऑल जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेस है। इसमें अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट है तो आप हमें पूछ सकते हैं, आप हमें लिख सकते हैं। आप मुझे other social media platform LinkedIn, Facebook, Telegram, Instagram join कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। सो गुड लक, मिलते हैं नए वैकेंसी के साथ। सो, अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको मिलता रहे। सो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वैकेंसी के साथ। Thank you.